Which of the following, which of the following is seen in the hypoglossal nerve injury? यहाँ हाइपरग्लोसल नर्व में इंजुरी होता है तो क्या होता है? तो देखिए हाइपरग्लोसल नर्व कौन सा क्रैनियल नर्व है? क्रैनियल नर्व ट्वेल्व। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये हो गया आपका मिड ब्रेन, मिड ब्रेन। ये आपका क्या हो गया? पोन्स, और ये आपका क्या हो गया? मेडुला। तो एक फोर रूल होता है, फोर रूल। फोर रूल क्या होता है? ये, ये हो गया आपका मेडियल साइड, ये हो गया लेटरल साइड। तो देखिए फोर रूल क्या आता है, चार फोर से ट्वेल्व में जितना भाग जाता है ये हो जाता है मीडियल साइड में। जैसे हो गया कि, कि three into four twelve, four into three twelve, और सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, और ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व। बाकी जितना भी नर्व है वो लेटरल साइड में रहता है। जैसे कि हो गया फाइव सेवन एट नाइन टेन और इलेवन। तो ये सब क्रैनियल नर्व है। क्रैनियल नर्व थ्री एंड फोर कौन से कहाँ पे इन्वॉल्व रहता है? मेडु मिड ब्रेन में। क्रैनियल नर्व सिक्स कहाँ पे इन्वॉल्व रहता है? पोन्स में। क्रैनियल नर्व ट्वेल्व कहाँ पे इन्वॉल्व रहता है? मेडुला में। तो देखिए मेडियल साइड में, मेडियल साइड में, मेडियल साइड में कौन कौन सा क्रैनियल नर्व लोकेटेड है? Three four six and twelve. Lateral side में, लेटरल साइड में कौन कौन सा नर्व लोकेटेड है? Five seven eight nine ten and eleven. यहाँ पे देखिए क्रैनियल नंबर नर्व ट्वेल्व कहाँ पे लोकेटेड है? मेडुला में। क्रैनियल नर्व ट्वेल्व कहाँ पे लोकेटेड है? मेडुला में, मेडुला में। और कौन से साइड में है? लेटरल साइड में, लेटरल साइड में, सॉरी मीडियल साइड में, मीडियल साइड में। तो ट्वेल्व नर्व में जो डिफेक्ट होगा तो ये क्या होगा? Medial medullary syndrome. और यहाँ पे देखिए नाइन टेन इलेवन किस साइड लोकेटेड है? Lateral side. और नाइन टेन इलेवन कहाँ पे लोकेटेड है? मेडुला में। तो मेडुलरी, लैटरल मेडुलरी सिंड्रोम।
तो देखिए मेडियल मेडुलरी सिंड्रोम में जो डिफेक्ट होगा तो वहाँ पे क्या होगा, contralateral hemiplegia, contralateral hemiplegia, hemiplegia plus ipsilateral twelve nerve, ipsilateral twelve nerve, twelve cranial nerve palsy. तो देखिए ट्वेल्व क्रैनियल नर्व पैल्सी है तो हाइपोग्लोसल नर्व कहाँ पे सप्लाई होता है, टंग में, मतलब जेनोग्लोसस मसल्स में, जेनोग्लोसस मसल्स में। तो इप्सीलैटरल नर्व सप्लाई है तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, B, tongue deviated to the same side. Ipsilateral twelve cranial nerve palsy होगा तो क्या होगा, tongue deviation, tongue deviation to same side. और मेडियल मेडुलरी सिंड्रोम में कौन सा आर्टरी इन्वॉल्व रहता है, आई का, anterior spinal artery, anterior spinal artery, anterior spinal artery. और लैटरल मेडुलरी सिंड्रोम में कौन सा आर्टरी इन्वॉल्व रहता है, पाई का, posterior inferior cerebral artery. Posterior देखिए पोस्टेरियर इंफीरियर सेरेब्रल आर्टरी से भी ज़्यादा मोर इन्वॉल्व कौन सा आर्टरी रहता है, वर्टिब्रल आर्टरी, वर्टिब्रल आर्टरी। तो vertebral artery flowed by the PICA. और लैटरल मेडुलरी सिंड्रोम में डिफेक्ट होगा तो क्या होगा, contralateral, contralateral loss of pain and temperature, pain and temperature. तो यहाँ पे answer B. A person bring a father who has the become unconscious while working is hot sun 44 degree Celsius in June afternoon present to the hospital with heat exhaustion और heat stroke, which of the following is not a seen. तो यहाँ पे देखिए हीट स्ट्रोक का, हीट स्ट्रोक का ट्रायड क्या होता है, exposure to heat stress, exposure to heat heat stress, CNS dysfunction, C N S dysfunction और core temperature, core temperature more than forty degree, forty point five degree Celsius. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोर टेम्परेचर 40, तो यहाँ पे देखिए हाइपरटेंशन, हाइप, तो हीट स्ट्रोक, हीट स्ट्रोक का क्लिनिकल फीचर सब क्या हो गया, loss of thermo regulatory function, loss of thermo, thermo regulatory function, loss of thermoregulatory function. उसके बाद क्या हो गया, टैकीपेनिया होगा, टैकीकार्डिया होगा, टैकीपेनिया, टैकीकार्डिया होगा, टैकीकार्डिया, है ना। उसके बाद क्या होगा, हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन, हेडेक। तो यहाँ पे क्या है, कौन सा फीचर नहीं दिखाई देता है, तो पिन पॉइंट पुपिल है जो हीट स्ट्रोक में नहीं दिखाई देता है। तो अब पिन पॉइंट पुपिल किस किस में दिखाई देता है, तो हम उसको कैसे याद रखेंगे, पिन पॉइंट पुपिल पी वाले में दिखाई देता है। अब पी वाले में क्या हो गया, अब कैसे याद रखेंगे, एक हो गया pain killer, pain killer, pain killer वाला ओफवाइड और हीरोइन वाला में, ओफवाइड और हीरोइन का एब्यूज करेगा तो। सेकेंड पी मीन्स क्या हो गया, फॉस्फेट, फॉस्फेट, फॉस्फेट मतलब ओपी पॉइजनिंग में भी पिन पॉइंट पुपिल दिखाई देता है। थर्ड हो गया पोन्स में, मतलब पोन्स में means pontine haemorrhage, pontine haemorrhage में भी पिन पॉइंट प्यूपिल दिखाई देता है। फोर्थ हो गया पिलोकार्पिन, ग्लूकोमा में भी दिखाई देता है, पिलोकार्पिन मीन्स ग्लूकोमा में भी दिखाई देता है। तो आंसर कौन सा हो गया, D. A female patient present with the fever for past 3 days and cannot touch neck to the chest, lumbar puncture done CSF finding. तो डायग्नोसिस क्या होगा? तो देखिए मेनिनजाइटिस के हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकेंगे, तो एक हो गया टीबी मेनिनजाइटिस, एक हो गया बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस, एक हो गया वायरल मेनिनजाइटिस। तो देखिए सबसे पहले वायरस ग्लूकोज नहीं खाता है, ग्लूकोज नहीं खाता है तो उसमें ग्लूकोज नॉर्मल हो गया, यहाँ पे ग्लूकोज नॉर्मल हो गया। और बैक्टीरिया ग्लूकोज खाता है तो ग्लूकोज डिक्रीज, डिक्रीज, टीबी में भी डिक्रीज और, अ, बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस में भी डिक्रीज। उसके बाद अब, अब आ गया दूसरे हम सेल से डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए वायरस तो ऐसा ही वायरल मेनिनजाइटिस डिफ्रेंशिएट हो गया, अब डिफ्रेंशिएट करना है हमको टीबी मेनिनजाइटिस और बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस में। देखिए लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट if present रहेगा तो ये हो गया TB meningitis. If neutrophil, neutrophil cell present रहेगा तो ये हो गया बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस। तो यहाँ पर देखिए शुगर कम है, शुगर डिक्रीज है और न्यूट्रोफिल प्रेजेंट है, तो ये कौन सा मेनिनजाइटिस हो गया, बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस।
A person on the mountain at a 500 meter is having the headache, dizziness and cerebral edema. Which of the following is the responsible for the development of the high altitude cerebral edema? सबसे देखिए हाई एल्टीट्यूड मोशन सिकनेस कितने मीटर माउंटेन चढ़ने के बाद होता है? मोर देन 2500 मीटर के बाद high mountain sickness disease develop होने लगता है। यहाँ पे डेवलप क्या हो गया है? Cerebral oedema. If cerebral oedema से डेवलप हुआ है तो यहाँ पे क्या, क्या होगा? Hypobaric hypoxemia, hypobaric, hypobaric hypoxia. और हाइपोबैरिक हाइपो, हाइपोक्सिया है, ये क्या करेगा? डीसैचुरेशन करवाएगा, डीसैचुरेशन। तो यहाँ आंसर पे क्या, आंसर क्या हुआ? A. Young male 25 years age present with the ptosis which is the worse in the evening and show improvement in the morning. The patient complain of the exertional fatigue. Work of ice pack test show relief in ptosis. Diagnosis क्या है? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बोल रहा है? वर्सनिंग इन इवनिंग, पिटोसिस है worsening in evening and showing improvement in morning, मतलब डायूरेनल वेरिएशन है, डायूरेनल वेरिएशन। और मायस्थेनिया ग्रेविस का अर्लीस्ट मैनिफेस्टेशन क्या होता है? Earliest manifestation asymmetrical, asymmetrical ptosis. और अदर मैनिफेस्टेशन सब क्या होता है? Diplopia, diplopia, jaw muscle weakness, jaw muscle weakness. और पिटोसिस का रिलीफ आइस पैक से होता है, तो आइस पैक टेस्ट क्या में करता है? मायस्थेनिया ग्रेविस में, मायस्थेनिया ग्रेविस में। तो यहाँ पे डायग्नोसिस क्या हो गया? डी। और इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस क्या होता है मायस्थेनिया ग्रेविस का? Single fibre, single fibre electromyography, electromyography. और स्क्रीनिंग के लिए, मायस्थेनिया ग्रेविस की स्क्रीनिंग के लिए हम कौन सा एंटीबॉडी टेस्ट करेंगे? Anti MuSK antibody test, anti MuSK antibody test. और उसका ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, मतलब treatment of choice myasthenia gravis का स्टेरॉयड, वो ट्रीट स्टेरॉइड क्या कौन से मायस्थेनिया ग्रेविस ग्रेविस में है? Treatment of choice of ocular myasthenia gravis के लिए, ओकुलर मायस्थेनिया ग्रेविस के लिए। हाँ, एडल्ट पेशेंट के लिए आएगा। एडल्ट पेशेंट के लिए हम कौन सा ड्रग्स देंगे एडल्ट में मायस्थेनिया ग्रेविस में? ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस क्या हुआ? ये स्टेरॉइड है ओकुलर मायस्थेनिया ग्रेविस के लिए, इस पेशेंट में हम स्टेरॉइड देंगे पिटोसिस वाला में। लेकिन मायस्थेनिया ग्रेविस का जैसे जो मस-, मसल वीकनेस वगैरह रहेगा तो उसमें हम क्या देंगे? एडल्ट पेशेंट रहेगा तो, if adult patient रहेगा तो उसमें ड्रग ऑफ चॉइस क्या हो जाएगा? पायरिडोस्टिग्माइन, पायरिडोस्टिग्माइन। और नियोनेटल पेशेंट रहेगा तो नियोनेट, नियोनेटल में नियोस्टिग्माइन, नियोस्टिग्माइन। और एमाइलोट्रोपिक में, एमाइलोट्रोपिक में कौन सा एंटीबॉडी प्रेजेंट रहता है? S O D one, S O D one antibody present रहता है एमाइलोट्रोपिक में। और हंटिंगटन डिजीज और हंटिंगटन कोरिया ये ट्राइन्यूक्लियोटाइड डिजीज है, ये सी ए जी रिपीटेड होता है इसलिए होता है सी सी ए जी। और ये किस में प्रेजेंट रहता है? क्रोमोसोम में, क्रोमोसोम में सी ए जी रिपीटेड सीक्वेंस रहता है, उसमें हंटिंगटन कोरिया होता है। तो ये ट्राइन्यूक्लियोटाइड डिजीज हो गया। और non hypertensive patient brought to the emergency department with the palpitation and shortness of breath. On examination BP is the 200 by 120 mmHg with development of the encephalopathy. All of the following can be given except. तो यहाँ पे देखिए two one zero one twenty M M H G है, two, two hun-, two ten by one twenty M M H G है और डेवलपमेंट ऑफ द इनकेफेलोपैथी। तो देखिए हा-, ये हो क्या है? हाइपरटेंसिव अर्जेंसी, अर्जेंसी और हाइपरटेंसिव क्राइसिस, हाइपरटेंसिव क्राइसिस। और हाइपरटेंसिव अर्जेंसी किसको बोलते हैं? हाइपरटेंसिव अर्जेंसी मीन्स क्या था? BP elevated, BP elevated with, with target organ disease, कोई भी ऑर्गन का टारगेट किया था, टारगेट ऑर्गन, ऑर्गन डिजीज। और हाइपरटेंसिव इमरजेंसी किसको बोलता है? हाइपरटेंसिव इमरजेंसी, हाइपरटेंसिव इमरजेंसी कहते हैं BP elevated, BP elevated But without targeted organ, without target organ. और टारगेट ऑर्गन कौन कौन सा हो गया? किडनी हो गया, वैस्कुलर हो गया, ब्रेन हो गया और हार्ट हो गया। और बीपी कितने से एलिवेटेड होना चाहिए? One eighty by one one zero से ज़्यादा होना चाहिए, तब हाइपरटेंसिव इमरजेंसी हो गया। और हाइपरटेंसिव इमरजेंसी में एस्मोलोल देता है, निकार्डिपिन देता है, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड देता है, मैनिटॉल का कोई रोल नहीं होता है हाइपरटेंसिव इमरजेंसी और हाइपरटेंसिव अर्जेंसी में भी। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? A. The GCS of road RTA patient is ten, the imply. देखिए मैक्सिमम जीसीएस स्केल कितना होता है? Maximum, maximum, maximum GCS scale fifteen, ये मैक्सिमम हो गया, और मिनिमम थ्री। और कोमेटोज पेशेंट कितने जीसीएस को बोलते हैं? कोमेटोज इक्वल और less than eight GCS cycle, GCS scale रहेगा तो कोमेटोज पेशेंट हो गया। देखिए सेवेरिटी में mild G GCS, mild severity किसको बोलेंगे? If thirteen to fifteen GCS scale, GCS score रहेगा, ये माइल्ड सेवेरिटी हो गया। ये मॉडरेट, मॉडरेट के किस, कित, कितने को बोलेंगे? If nine to twelve GCS score रहेगा तो ये मॉडरेट केस हो गया। और सेवियर केस कित, कि, किसको बोलेंगे? सेवियर लेस देन एट रहेगा उसको सेवियर केस बोलेंगे। वही, वही पे माइल्ड कॉन्शियस, मॉडरेट कॉन्शियस और सेवियर कॉन्शियस कितने को, किसको बोलेंगे? देखिए बीस मिनट से वन आवर तक लॉस ऑफ कॉन्शियस रहेगा उसको माइल्ड कॉन्शियस पेशेंट बोलेंगे। इफ वन आवर से लेके ट्वेंटी फोर आवर तक पेशेंट कॉन्शियस है, लॉस ऑफ कॉन्शियस है, इसको मॉडरेट लॉस ऑफ कॉन्शियस बोलेंगे। If more than twenty four hour से ज़्यादा लॉस ऑफ कॉन्शियस है उसको सेवियर कॉन्शियस बोलेंगे। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हुआ? A, mild. Young patient developed the sudden onset of the fever and agitated behavior for two days. No meningi-, meningeal sign were noticed. EEG may show periodic, uh, focal temporal lobe spike. CSF show the tubal cell and ninety percent lymphocyte and ten percent neutrophil with the normal CSF sugar and slight elevation protein. Which of the following should be the started in the patient? तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले देखिए मेनिंजियल साइन निगेटिव है, तो सबसे पहले उसको भी छोड़ के सबसे पहले हमको क्या देखना है, C S F value sugar है, हमको मेनिंजाइटिस उसमें सस्पेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मेनिंजाइटिस सस्पेक्ट करेंगे तो C S F value sugar है तो ये कौन क्या हो गया, वायरल मेनिंजाइटिस सस्पेक्ट कर सकेंगे, वायरल मेनिंजाइटिस।
लेकिन वायरल मेनिंजाइटिस कैसे सस्पेक्ट करेंगे, क्योंकि वहाँ पे मेनिंजियल साइन ही नहीं दिखाई दे रहा है। तो वायरल तो वायरल इन्फेक्शन है, लेकिन यहाँ पे मेनिंजियल साइन नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब मेनिंजियल साइन नहीं दिखाई दे रहा है तो अब यहाँ पे क्या है, periodic focal temporal lobe spike. देखिए periodic focal temporal lobe spike किस में दिखाई देता है, हर्प सिम्प्लेक्स, हर्प्स सिम्प्लेक्स इनकेफेलाइटिस में, इनकेफेलाइटिस में, हर्प सिम्प्लेक्स इनकेफेलाइटिस में दिखाई देता है। तो यहाँ पे देखिए हर्प सिम्प्लेक्स है तो ये हम वायरल डिजीज का ड्रग्स यूज करेंगे। तो एटीटी और सेफ्ट्राइजन एंटीबायोटिक का है, एंटीबायोटिक चीज़ में यूज करता है, तो हम ये चीज़ यूज नहीं करेंगे। एम्फोटेरासिन बी है, ये फंगल इन्फेक्शन में यूज करता है। तो बाकी कौन सा रह गया, एसाइक्लोविर, वायरल डिजीज में एसाइक्लोविर यूज करता है, तो answer B. A 45 years old male with HbA1c 8% come to the ER with the hemiplegia 8 hour prior to the consult. NCCT head show the intracerebral bleed and BP one one ninety eight by one one zero mmHg. Which of the following intervention is the best suited in the patient? तो देखिए H B A one C है एट परसेंट है, इसका मतलब ये डायबिटिक केस, केस है। नहीं, यहाँ पे इंट्रा क्या बोलता है, इंट्रा सेरेब्रल ब्लीड है और हाइपरटेंसिव पेशेंट है, ये कौन सा है, हाइपरटेंसिव इमरजेंसी, इमरजेंसी। देखिए टीपीए नहीं करेंगे, टीपीए इसलिए भी नहीं करेंगे क्योंकि ये ब्लीडिंग हो रहा है, तो ब्लीडिंग में हेमो, हेमोरेजिक कंडीशन में थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, और टीपीए क्या है, थ्रोम्बोलाइटिक है, थ्रोम्बोलाइटिक है, तो टीपीए थ्रोम्बो हेमोरेजिक कंडीशन में क्या होगा, कॉन्ट्राइंडिकेटेड होगा। और देखिए ऑब्जर्वेशन एंड मॉनिटरिंग, हम ऑब्जर्वेशन तो बिल्कुल नहीं पेशेंट के करेंगे क्योंकि H B A one C eight eight percent है और हाइपरटेंसिव इमरजेंसी पेशेंट है, उसमें हम ऑब्जर्वेशन तो करेंगे नहीं। तो बाकी रह गया लैबिटालोल। सबसे पहले हमें बीपी को मैनेजमेंट करना है, और बीपी को मैनेजमेंट करने के लिए हाइपरटेंसिव इमरजेंसी में ड्रग ऑफ चॉइस क्या होता है, लैबिटालोल, आईवी लैबिटालोल, लैबिटालोल। तो आंसर बी।